क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स, जय हिंद। स्टूडेंट्स, आज हम सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत सिविक्स का अध्ययन कर रहे हैं और आपके सिविक्स पाठ्यपुस्तक के अध्याय पाँच, जिसका नाम है लोकतांत्रिक अधिकार। तो लोकतांत्रिक अधिकार पर एक वीडियो मैं आपको आपके समक्ष प्रस्तुत कर चुका हूँ और जिसमें मैंने गुआंतानामो बे जेल के संदर्भ में बताया था और उसमें उदाहरण देकर आपको मैंने बताया था कि गुआंतानामो बे जो है एक प्रकार से अपवाद जैसा है, एक एक्सेप्शन जैसा है, क्योंकि वहाँ पे एक देश की जो सरकार है वो दूसरे देश के नागरिकों का जो अधिकार है उसका उल्लंघन कर रही थी। तो हम लोग लोकतांत्रिक अधिकार की बात कर रहे हैं तो लोकतंत्र में अधिकार का क्या महत्व है ये हमें समझना है इस चैप्टर के माध्यम से। और अधिकारों के बिना जीवन के बारे में भी हमें समझना है कि जब अधिकारों के बिना जीवन होता है तो जीवन कितना कठिन होता है। तो स्टूडेंट्स, आज हम अपने दूसरे वीडियो के माध्यम से सऊदी अरब चलते हैं और ये आपके पाठ्यपुस्तक का हिस्सा भी है और जिसमें आपको सऊदी अरब में जो नागरिकों के जो अधिकार हैं उसके बारे में आपको जानकारी हासिल करना है। तो स्टूडेंट्स देखिए आप स्क्रीन पे देखिए, कक्षा नाइन सामाजिक विज्ञान सिविक्स अध्याय पाँच लोकतांत्रिक अधिकार, ठीक है। और टॉपिक है हमारा सऊदी अरब में नागरिक अधिकार, यानी कि citizens right in Saudi Arabia, ठीक है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। स्टूडेंट्स, अब आप देखिए स्क्रीन पे सऊदी अरब में नागरिक अधिकार। सऊदी अरब का में जो नागरिकों के जो अधिकार हैं उसमें कौन सी ऐसी खास बात है कि आपको पाठ्यपुस्तक के माध्यम से ये जानकारी उपलब्ध कराने का हम लोग प्रयास कर रहे हैं। क्यों कर, क्यों कर रहे हैं? इसके पीछे कुछ तो कारण होगा कि दुनिया में बहुत सारे देश हैं, बावजूद उसके हम सऊदी अरब का एग्जाम्पल ले रहे हैं और उसे एक उदाहरण के तौर पे आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहे हैं। तो आप पाठ्यपुस्तक को भी देखिए स्टूडेंट्स और साथ में वीडियो को भी देखिए। तो चलिए, गुआंतानामो बे का उदाहरण एक अपवाद जैसा है क्योंकि इसमें एक देश की सरकार दूसरे देशों के नागरिकों के अधिकारों का उल्लंघन कर रही है।
स्टूडेंट्स, ये जो गुआंतानामो बे की जो बात है, इस पे मैं आपको एक वीडियो उपलब्ध करा चुका हूँ। बावजूद इसके यदि किसी स्टूडेंट ने गुआंतानामो बे के बारे में अध्ययन नहीं किया है तो एकदम से संक्षेप में मैं बता दूं कि गुआंतानामो बे एक जेल है और वह जेल क्यूबा में है और वह जेल जो है यो वो यूएसए का है। और इस जेल का महत्व इस अर्थ में है कि सन 2001 में जब अमेरिका पर आतंकवादी हमला होता है तो हमला होने के बाद अमेरिका की सरकार यानी यूएसए की सरकार समूचे विश्व में जिन लोगों पे भी शक होता है कि वे उस आतंकवादी हमले से जुड़े हुए थे, उन लोगों को किसी भी प्रकार से पकड़ करके और गुआंतानामो बे जेल में रखती है। तो वहाँ बहुत सारे ऐसे लोग भी पकड़ कर लाए जाते हैं जो कि निर्दोष होते हैं। तो स्टूडेंट्स, मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, दोबारा भी बता रहा हूँ कि यदि किसी दोषी को सज़ा ना भी हो, है ना, दोषी को सज़ा ना भी हो तो उससे भी कहीं बुरी बात होती है कि कोई निर्दोष सज़ा पा जाए। यानी निर्दोष को तो सज़ा कभी नहीं होना चाहिए। दोषी कभी-कभी छूट जाते हैं अपवाद स्वरूप, है ना। तो गुआंतानामो बे के बारे में अभी चूंकि हम फोकस नहीं कर रहे हैं, अभी हम सऊदी अरब के बारे में कर रहे हैं, तो यदि आप गुआंतानामो बे के बारे में डिटेल्स जानना चाहते हैं तो आप मेरे इससे पहले वाले वीडियो को आप देख लेंगे या फिर आप पाठ्यपुस्तक को भी पढ़ सकते हैं। तो आइए अब सऊदी अरब का उदाहरण देखें और वहाँ की सरकार अपने नागरिकों को कितनी आज़ादी देती है इस पर गौर करें। और साथ में हम लोगों को ये भी देखना है कि भारत, भारत की जो सरकार है, हमारे देश की जो सरकार है, वो संविधान के माध्यम से हम लोगों को, हमें कितनी आज़ादी देती है और सऊदी अरब में नागरिकों के साथ क्या होता है। चलिए दोनों के अंतर को हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। स्टूडेंट्स, आपके समक्ष देखिए एक नक्शा है, एक आउटलाइन मैप की तरह है ये। आप इसमें आप ठीक बीचों बीच भारत को आप देख सकते हैं। हमारे भारत से सऊदी अरब ज़्यादा दूर नहीं है स्टूडेंट्स। भारत के पश्चिम में देखिए पाकिस्तान है, पाकिस्तान जो कभी भारत का ही हिस्सा हुआ करता था, उसके बाद उससे पश्चिम में अफगानिस्तान, अफगानिस्तान से कुछ पश्चिम में ईरान, उससे कुछ पश्चिम में इराक, और उसके बाद हो गया सऊदी अरब, है ना। तो बहुत दूर पर, बहुत दूर नहीं है सऊदी अरब हमसे, निकट ही है, है ना।
तो इस मैप के माध्यम से मैं आपको ये बताने का प्रयास कर रहा हूँ कि सऊदी अरब हमसे ज़्यादा दूर नहीं है। जितना दूर अमेरिका है, रूस है, उतना दूर सऊदी अरब नहीं है। ठीक है, चलिए एक और मैप यहाँ आप देख सकते हैं। इस इस मैप के माध्यम से स्टूडेंट्स आप सऊदी अरब के पड़ोसी देशों को देख सकते हैं, है ना। इसकी चौहद्दी को भी आप समझ सकते हैं कि सऊदी अरब के उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम में कौन-कौन से देश हैं, कौन-कौन से स्थान हैं, है ना। तो सऊदी अरब के पूरब में देखिए इराक और ईरान है और साथ में फारस की खाड़ी है पूरब में, है ना। पश्चिम में देखिए एक लाल सागर है और लाल सागर के दूसरी ओर अफ्रीका के दो देश, एक मिस्र है और दूसरा सूडान है। ठीक है, उत्तर में यदि देखिएगा तो इराक भी है, सीरिया भी है, जॉर्डन भी है, इजराइल भी है और उससे थोड़ा ऊपर में भूमध्य सागर है। और सऊदी अरब के ठीक दक्षिण में यमन और ओमान है और उसके नीचे अरेबियन सी, जिसको हम लोग अरब सागर बोलते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आप मैप में, नक्शे में भी इसको देखने का प्रयास करिएगा, गूगल मैप में भी आप देख सकते हैं। ठीक है, तो ये है सऊदी अरब की स्थिति मानचित्र पर। ठीक है, ये एक आउटलाइन मैप है जिसको मैंने सामान्य तरीके से बनाया हुआ है, लेकिन इससे एक समझ विकसित होती है सऊदी अरब के बारे में, आपको पता चलता है कि वो कहाँ पे है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब चलिए स्टूडेंट्स हम लोग सऊदी अरब के बारे में थोड़ा सा कुछ आंकड़े देख लेते हैं कि सऊदी अरब है कितना बड़ा देश, जिस देश के बारे में हम बात करने जा रहे हैं वो कितना बड़ा देश है। तो स्टूडेंट्स राइट हैंड साइड में देखिए, जो ब्लैक में काले इंक में लिखा हुआ है उसको देखिए, विश्व का बारहवां सबसे बड़ा देश, यानी कि सऊदी अरब कोई छोटा देश नहीं है स्टूडेंट्स, है ना। भारत जो है विश्व का सातवां बड़ा देश है और सातवें के बाद आठवें, नौवें, दसवें, ग्यारहवें को छोड़ दीजिए तो बारहवां बड़ा देश सऊदी अरब है। और इसका जो क्षेत्रफल है इक्कीस लाख इक्कीस लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर। ठीक है स्टूडेंट्स, यानी कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान को हटा दीजिए, है ना, तो जितना बड़ा भारत है उतना बड़ा भारत है ना। राजस्थान मध्य प्रदेश को हटाइए, जितना बड़ा क्षेत्रफल बनता है उतना बड़ा है करीब करीब सऊदी अरब।
जनसंख्या के मामले में थोड़ा कम है, थोड़ा कम नहीं बहुत कम है। यहाँ की जनसंख्या मात्र तीन करोड़ है। तीन करोड़ की जनसंख्या लगभग झारखंड की है, है ना। तो सऊदी में भारतीयों की भारी संख्या है जो रोजी रोजगार के लिए गए हैं। ये भी मैं आपको बता दूं कि भारत से, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से बहुत सारे लोग वहाँ गए हुए हैं। इसके पड़ोसी देश मैं पहले ही बता चुका हूँ कि Iraq, Kuwait, Jordan, UAE, Bahrain, Qatar, Oman, Yemen, ये सब आप नक्शे में देख लीजिएगा, ठीक है। और सऊदी अरब दुनिया के सबसे अधिक सैन्य सामानों का आयात करता है, मतलब लड़ाई के सामानों का आयात करता है। स्टूडेंट्स, ग्रीन कलर में देखिए लिखा हुआ है शासन वहाँ का राजतंत्र है, यानी वह मोनार्की है। मोनार्की माने अभी भी वहाँ राजा है, यहाँ चुनी हुई सरकार नहीं है बल्कि राजा का शासन। यहाँ के लगभग शत प्रतिशत लोग स्टूडेंट्स इस्लाम धर्म को मानते हैं, ठीक है। और भारत की तरह यह धर्मनिरपेक्ष देश नहीं है। देखिए अब कमजोरियों को आप समझिए कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है जहाँ सभी धर्मों को मान्यता है। सऊदी अरब में ऐसा नहीं है, वहाँ सिर्फ एक धर्म है। अच्छा, कृषि योग्य भूमि की बात करें तो वहाँ मात्र दो परसेंट ज़मीन जो है वो खेती के लायक है, बाकी सारा ज़मीन जो है वो डेजर्ट है, मरुस्थल है, ठीक है। अब मानवाधिकारों की स्टूडेंट्स जब हम बात करेंगे तो इस मामले में वो हमारे देश से काफ़ी पीछे है। उदाहरण के लिए देखिए, इस देश में स्त्रियों के लिए बने कानूनों में भारी उदारता की आवश्यकता है। माने स्त्रियों के लिए जो कानून बने हुए हैं, महिलाओं के लिए जो कानून बने हुए हैं, उसमें बहुत सारी कमियां हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखिए, citizens right in Saudi Arabia. देश में एक वंश का शासन चलता है और राजा या शाह को चुनने या बदलने में लोगों की कोई भूमिका नहीं होती। स्टूडेंट्स, आप जस्ट समझ लीजिए हमारे देश की स्थिति जो तीन, साढ़े तीन सौ, चार सौ साल पहले थी। मान लीजिए मुगल डायनेस्टी का यहाँ शासन था, अकबर का शासन था या कि जहांगीर का शासन था कि हुमायूं का शासन था या जो भी कहिए, लगभग लगभग वही स्थिति है। युग भले आधुनिक है लेकिन मोनार्की है वहाँ पे, वहाँ पे राजतंत्र है, राजा का शासन है, ठीक है। तो देखिए अंग्रेजी में, the country is ruled by a hereditary king and the people have no role in electing और चेंजिंग their rulers. मतलब वहाँ की जनता यदि चाहे कि वहाँ के रूलर को, वहाँ के राजा को बदल दे तो सो नहीं बदल सकता है। अब चलिए हम भारत से तुलना करते हैं। भारत से तुलना करें तो लगभग मध्यकालीन भारत की वंश आधारित राज व्यवस्था के अनुकूल, ये तो मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ, ठीक है स्टूडेंट्स।
अब चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका ध्यान स्क्रीन पे होना चाहिए। सऊदी अरब में नागरिक अधिकार। शाह, शाह यानी वहाँ के राजा को हम लोग शाह बोल रहे हैं। शाह ही विधायिका और कार्यपालिका के लोगों का चुनाव करते हैं। स्टूडेंट, विधायिका मतलब जो जो कानून बनाते हैं, है ना, जिनको कानून बनाने का अधिकार है वो विधायिका हो गई, है ना। जैसे हमारे यहाँ क्या है, हमारे यहाँ है लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, वो हो गया विधायिका, है ना। कार्यपालिका आप स्टूडेंट समझते हैं जो पूरा पूरा पूरी की पूरी जो सरकारी मशीनरी है, जैसे शासन चला चलाने के लिए जो सरकारी कर्मचारी होते हैं, है ना। यदि आप नीचे से आप शुरू करें तो प्रखंड में प्रखंड विकास पदाधिकारी बीडीओ होते हैं, अनुमंडल में एसडीओ होते हैं, है ना। उससे ऊपर जाएं तो जिले में होते हैं डीसी साहब, है ना, डीसी होते हैं। प्रमंडल स्तर पर जाएं तो कमिश्नर होते हैं, राज्य स्तर पर जाएं तो डायरेक्टर होते हैं, सेक्रेटरी होते हैं, है ना। तो उसी तरह से ये कार्यपालिका का एक ढांचा होता है। तो कार्यपालिका के लोग और विधायिका के लोग का जो चुनाव है वो शाह करते हैं। बात समझ रहे हैं? जजों की नियुक्ति भी शाह करते हैं। देखिए हमारे यहाँ जो जज हैं वो पूरी तरह से स्वतंत्र हैं। हमारे यहाँ न्यायपालिका स्वतंत्र है, लेकिन सऊदी अरब में न्यायपालिका स्वतंत्र नहीं है। तो वहाँ पे जज की नियुक्ति भी शाह करते हैं और उनके फैसलों को पलट भी सकते हैं। किनके फैसलों को? जज के फैसलों को पलट सकते हैं, ठीक है। The king selects the legislature as well as the executive. Executive मतलब हो गया कार्यपालिका, लेजिस्लेचर माने हो गया विधायिका। ही अपॉइंट्स, ही अपॉइंट्स माने कौन अपॉइंट्स? शाह, है ना, यानी कि राजा। The king appoints the जजेस and can change any of their decisions. बात समझ रहे हैं स्टूडेंट्स? राजा किसी भी जज को अपॉइंट भी करते हैं और बाद में यदि कोई फैसला उनका लगे कि गलत है तो उन, उनके फैसलों को बदल भी सकते हैं। यानी वहाँ का जो राजा है उसी के पास सुप्रीम पावर है। बात समझ रहे हैं स्टूडेंट्स? आगे देखिए, सऊदी अरब में कोई राजनीतिक दल या संगठन नहीं बना सकते। जैसे हमारे यहाँ बहुत सारे दल हैं और कभी भी कोई दल बन सकता है, बहुत सारे संगठन बन सकते हैं और बनते भी रहते हैं। सऊदी अरब में ऐसा नहीं है। तो इसके माध्यम से हमें समझना चाहिए कि भारत में कितनी स्वतंत्रता है, कितनी आज़ादी है, संविधान ने हमें कितनी आज़ादी दी है।
आगे मीडिया, मीडिया यानी आप समझ रहे हैं जैसे समाचार पत्र है, टेलीविज़न है, रेडियो है, मतलब जिन माध्यमों से देश की खबरें दूसरे देशों तक पहुंचती है या अपने देश में प्रसारित होती है, है ना। तो मीडिया शाह की मर्जी के खिलाफ कोई भी खबर नहीं दे सकती। Citizens cannot form political parties और any political organisations. Media cannot report anything that the monarch does not like. Monarch means राजा, है ना। सिटीजन्स यानी कि वहाँ के जो नागरिक हैं, कैनॉट फॉर्म पॉलिटिकल पार्टीज, कोई पॉलिटिकल पार्टीज नहीं बना सकते, और एनी पॉलिटिकल या फिर कोई पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन भी नहीं बना सकते। Media cannot report, media report नहीं कर सकती। क्या चीज़ रिपोर्ट नहीं कर सकती? Anything that the monarch does not like, जो राजा को पसंद ना हो, जो राजा की मर्जी के खिलाफ। बात समझ रहे हैं? अब आगे देखिए स्टूडेंट, सऊदी अरब में कोई धार्मिक आज़ादी नहीं है, सिर्फ मुसलमान ही यहाँ के नागरिक हो सकते हैं। यहाँ रहने वाले दूसरे धर्मों के लोग घर के अंदर ही अपने धर्म के अनुसार पूजा पाठ कर सकते हैं। उनके सार्वजनिक धार्म-, धार्मिक अनुष्ठानों पर रोक है। There is no freedom of religion. बात समझ गए? ये सामान्य सी बात है जो आप समझ सकते हैं। आगे, सऊदी अरब में औरतों को वैधानिक रूप से मर्दों से कमतर का दर्जा मिला हुआ है। भारत में ऐसा नहीं है, यहाँ पर स्त्रियों को और पुरुषों को एक समान अधिकार है। वहाँ स्त्रियों को कमतर यानी थोड़ा कम दर्जा दिया गया है और उन पर कई तरह की सार्वजनिक पाबंदियाँ हैं, पब्लिक रेस्ट्रिक्शंस हैं, है ना। जैसे हा-, माने हाल के वर्षों तक वहाँ सिस्टम ऐसा था, अभी भी है, कि स्त्रियाँ जो हैं वो कार नहीं चला सकती हैं, तो ये पब्लिक रेस्ट्रिक्शन हो गया। मर्दों को जल्दी ही स्थानीय निकाय के चुनावों के लिए मताधिकार मिलने वाला है, जबकि औरतों को ये अधिकार नहीं मिलेगा। तो इससे भी हम लोग समझ सकते हैं उस देश की स्थिति को। तो चलिए स्टूडेंट्स, अब आगे हम लोग अधिकार विहीन जीवन की बात करते हैं। तो अधिकार विहीन जीवन जो है वो लज्जाजनक है। ऐसा माना गया है कि अधिकार विहीन जो जीवन है वो शर्मनाक है, लज्जाजनक है। हम सभी खुशी से बिना डर भय के और अपमानजनक व्यवहार से बचकर जीना चाहते हैं। इसके लिए हम दूसरों से ऐसे व्यवहार की अपेक्षा करते हैं जिससे हमें कोई नुकसान ना हो और कोई कष्ट ना हो। इसी प्रकार हमारे व्यवहार से भी किसी को नुकसान नहीं होना चाहिए, कोई कष्ट नहीं होना चाहिए। बात समझ रहे हैं?
आगे स्टूडेंट्स, लोकतंत्र में अधिकारों की क्या ज़रूरत है, ये जानना भी बहुत ज़रूरी है कि why do we need rights in a democracy. लोकतंत्र, हमारे देश में लोकतंत्र है और दुनिया के जिन अन्य देशों में भी लोकतंत्र है वहाँ पर अधिकारों का होना बहुत ज़रूरी है। तो लोकतंत्र में यदि अधिकार नहीं है तो वो देश में उस, उस देश में लोकतंत्र नहीं माना जाएगा। चलिए, लोकतंत्र की स्थापना के लिए अधिकारों का होना जरूरी है। सरकार को नागरिकों के अधिकार की रक्षा करनी चाहिए। कई बार चुनी हुई सरकार अपने ही नागरिकों के अधिकार पर हमला करती है, इसलिए कुछ अधिकारों को सरकार से भी ऊंचा दर्जा दिए जाने की ज़रूरत है ताकि सरकार भी उनका उल्लंघन न कर सके। स्टूडेंट्स देखिए, हमारे देश में सचमुच आज़ादी है और इन ये जो आज़ादी है, इस आज़ादी के पीछे बहुत सारे कर्तव्य हैं स्टूडेंट्स, कि कर्तव्य जिस राष्ट्र के नागरिकों के कर्तव्य बेहतर होंगे, कर्तव्य बढ़िया होगा, वहीं पे अधिकार भी शोभता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो हमें जो अधिकार दिए गए हैं तो उन अधिकारों का हमें उपयोग तो ज़रूर करना है, लेकिन हमें अपने कर्तव्यों को भी नहीं भूलना है। तो कुल मिलाकर आज हम लोगों ने सऊदी अरब में नागरिक अधिकार के बारे में जाना और समझा, और ये भी जाना कि अधिकारों के बिना जो जीवन होता है वो सचमुच कष्टदायी होता है, अपमानजनक होता है। तो ठीक है स्टूडेंट, इस वीडियो में आज के लिए इतना ही। इस चैप्टर पे और भी वीडियोस की संभावना है, नेक्स्ट वीडियोस मैं शीघ्र लेकर आपके समक्ष उपस्थित होऊंगा। आज के लिए इतना ही। ठीक है स्टूडेंट्स, जय हिंद स्टूडेंट्स।